हेलो दोस्तों, welcome back. मेरा नाम है Sapna Sahu और आज हम अब्राहम Maslow के बारे में कुछ चर्चा करेंगे। तो आइए हम अब्राहम Maslow के बारे में कुछ चर्चा करते हैं। अब्राहम Maslow ये जो हैं वो अमेरिका के हैं। अब्राहम Maslow ने आवश्यकता के सिद्धांत दिया। आवश्यकता के सिद्धांत को हम अन्य नामों से भी जानते हैं, जैसे कि आवश्यकता के सिद्धांत को अन्य नामों से जानते हैं, इसे हम उपनाम भी कहते हैं। तो आइए हम जानते हैं कि हम आवश्यकता के सिद्धांत को और किस किस नाम से जानते हैं। तो इसे हम Maslow का पिरामिड, Maslow का पिरामिड, Maslow का पिरामिड, Maslow का सिद्धांत, Maslow का मानवतावादी सिद्धांत, Maslow का पदानुक्रम का सिद्धांत, Maslow का व्यक्तित्व का सिद्धांत, Maslow का प्रेरणा का सिद्धांत, इसे हम इन नामों से भी जानते हैं। तो Maslow ने ये जो आवश्यकता का सिद्धांत है इसे पांच भागों में विभाजित किया। तो आइए हम उस पांच भागों के बारे में बात करते हैं। तो पहला भाग जो है वो है हमारे शारीरिक जरूरत, दूसरा सुरक्षा की जरूरत, तीसरा है तदात्मिकता या संबंध, चौथा है आत्मविश्वास और पांचवा हमारा है स्वप्रत्यक्षीकरण। तो आइए हम सबसे पहले अब सबसे पहले पहले लेवल की बात करते हैं, जो है हमारी शारीरिक जरूरत। तो दोस्तों, शारीरिक जरूरतों में हमारा जैसे भूख, प्यास, सोना, सेक्स, ये सब हमारी शारीरिक जरूरतें हैं। भूख लगेगी, भोजन की आवश्यकता है, प्यास लगेगी, पानी की आवश्यकता है, ठीक है, सोना है क्योंकि नींद भी हमारी शारीरिक जरूरत ही है, है, ये सब हमारी शारीरिक जरूरतें हैं। जैसे कि दोस्तों आपने जैसा कि देखा होगा, लॉकडाउन जब हुआ था तब तब बहुत सारी चीजों को बंद कर दिया गया, लगभग सभी चीजें बंद हो गई, परंतु जो खाने पीने की चीजें हैं वो उसे बंद नहीं किया गया। क्यों? क्योंकि खाने पीने की चीजें जो हैं उसके बिना हम अपने जीवन की कल्पना नहीं कर सकते। ये हमारी खाने पीने की चीजें जो है शारीरिक जरूरतें हैं, तो इसके बिना हम अपने जीवन की कल्पना नहीं कर सकते हैं। जब हमारी ये जरूरतें पूरी हो जाती हैं उसके बाद हम दूसरे लेवल की बात करते हैं जो है सुरक्षा की जरूरत। दोस्तों, जब हमारा पेट भरा हुआ रहता है उसके बाद हम अपने सुरक्षा के बारे में सोचते हैं, नौकरी के बारे में सोचते हैं कि हमें कुछ नौकरी लग जाए, हमारे पास कुछ प्रॉपर्टी हो जाए, हमारे पास कुछ ऐसे संसाधन हो जिनसे हमारा मनोरंजन हो सके। तो ये दूसरा लेवल हुआ। जब ये फर्स्ट और सेकंड लेवल हमारी जरूरतें, इन जरू, इनकी जरूरतें हमारी पूरी हो जाती हैं तो इसके बाद हम तीसरे लेवल पर पहुंचते हैं, जो तदात्मिकता या संबंध है। इसमें हम अपने परिवार के बारे में, हमारे जो साथी होते हैं उनके बारे में, हमारा जो जीवन साथी होता है उसके बारे में हम सोचते हैं, उनके बारे में विचार करते हैं। जब हमारा पेट भरा हुआ है, हमारे पास कुछ प्रॉपर्टी है, इस तब तब हम इनके बारे में सोचते हैं। यदि हमारा हमारे हमारा पेट भरा नहीं होता, हमारे पास कुछ प्रॉपर्टी नहीं होती, तो हमें ना तो कुछ दोस्त दोस्त दिखाई देंगे और ना ही हम अपने जीवन साथी के बारे में कल्पना करेंगे। ठीक है, अब हम चलते हैं चौथे लेवल पर, जो जो कि है आत्मसम्मान। दोस्तों, जब हमारे पास ये तीन चीजें, हमारी तीन आवश्यकताएं पूरी हो जाती हैं, उसके बाद हम अपने आत्मसम्मान की बात करते हैं। यदि हमारे हमारे पेट में भूख लगी है तो हम अपने आत्मसम्मान की बात नहीं करेंगे, बिल्कुल भी नहीं करेंगे ना। तो इसमें हम चौथे लेवल पर क्या है, आत्मसम्मान की बात। हम स्वयं अपना सम्मान चाहते हैं और दूसरों का सम्मान इसमें करते हैं। तो इसके बाद आता है हमारा पांचवा लेवल। पांचवा लेवल जो है वो स्व प्रत्यक्षीकरण का लेवल होता है। इसमें हम भेदभाव से परे हो जाते हैं, रचनात्मक सोच, रचनात्मक सोचते हैं ना, और जो भी तथ्य होते हैं उनको स्वीकार स्वीकारते हैं। तो दोस्तों, हमने आज Maslow के बारे में जाना, Maslow के बारे में आज हमने जाना। आगे भी कुछ नई जानकारियां लेकर मिलेंगे नए वीडियो में। Thank you.